ब्रॉट टो यू बाई वीगाड को पावर्ड बाई सेंसोडाइन एंड विमल बोलो जुवा केसरी नमस्कार आप देख रहे हैं टीवी नाइन राजस्तान मैं हूँ अमबेश रिवास्ताओ अब देखिए राजस्तान में लोग सभा चुनाओ के मद्दान हो चुके हैं सभी 25 सीटों के लिए मद्दान हो चुके हां आज जरूर अजमेर सीट पर जो है वो एक बूत पर अजमे सीटों पर चुनाओ हो चुके हैं मतगरना जो है वो चार जून को होगी उसके बाद फैसले आएंगे लेकिन बीजेपी में एक अजीब तरीके सी घबराहाट कहें वो दिखने लगी है और वो वजह है जो सर्वेज आ रहे हैं जो लोग चर्चा कर रहे हैं जो गली और चौ पूर मुख्यमंत्री वसंदरा राजे सिंधिया क्या कुछ कारण है और क्यों वो सुर्खियों में हैं जानेंगे हमारे एक्जिकेटिव पर्यूसर पुशकर चौहान सर से सर वसंदरा राजे क्योंकि सीटे कम जा रही है तो तरचा में वसंदरा राजे आ गई है किंद्र म कोई आखुलें जूट नहीं बोल जूब लेके हिसाब करते न तो ठीक है वसुन्द्रा राजएम आप मुझे बताई हैं दोजार-चॉदा में मैं कर रहें थी दोजार-चारा में नहीं कर रही तो 23 में नहीं कर रही थी कब नहीं कर रही थी आप कहीं 24 में एक्टिव नहीं दिखाई थी वो जो जिस दिन वो परची जब उन्होंने भजनलाल सर्मा को नाम पढ़ा उससे पहले 2-3 दिन जो कवायद हुई आप सबने हम सबने देखा है उस पे डिटेल पे चर्चा में तो 2013 बार जब चौदम चुना हुआ तो 25 में 25 किस के खाते में गई बीजेपिक खाते में आप कहेंगे मोधी लेहर थी यह था उन्होंने 100% कभी नहीं आया ना भाई उससे पहले कॉंग्रेस की लेहर में भी कॉंग्रेस की बीसी आप आई ना और 2009 में 20 थी कॉंग्रेस बड 2013 में वो मुखमंत्री बनती है और 2014 में वो आप देख रहे हैं 2013 में वसुना राजी मुखमंत्री बनती है तब 163 सीठे मिलती है बिल्कुल जो मौझूदा सरकार थी उसके मलब एक विधायक अगरून के हार जाते 20 पर जाते तो वो अपना नेता प्रिटिपक्श नहीं बना बिल्कुल आप 21 सीठे आई थी कॉंग्रेस किस बुरी हालत में पहुंच गई थी तेरा में तो वसुंद्रा के चेहरे पर ही ती बड़ी जीत लेके आये थे ना और ठीक है चौदा में मोदी फैक्टर था एंटी इंटी इंकमेंसी फैक्टर थी उन्नेस में भी 25 रिपीट ह कर रही थी ना वसुंद्रा राजे आप मुझे याद है जब वसुंद्रा राजे तेरा में चल रही थी और चौदा में तो जो शोशल मीडिया उनका जो भी कर रहा होगा भीड मतलब आउटमेटिक चलती मा वह माहरानी वाकई में वहां पे अगर राजस्थान में बहरों स शेकावत के बाद बीजेपी किसे ने खड़ा किया है तो वह वसुंद्रा राजे है और सब कुछ चाहते हुए भी सब कुछ चाहते हुए भी विदान सभा में आप वसुंद्रा राजे को इग्नोर नहीं कर पाए आप जीत गए क्योंकि 5 साल की परिपाटी रहती थी लेकि चौबिस में आपको रिजल्ट दिख रहा है आप लेगा है कि मैनिफेस्टो में कमेटी में है सदसे है मैनिफेस्टो वर्म राज उसको फाइनल कर वसुंद्रा राजे आम जन की नेता है वो जब निकलती है तो भीड चलती है वो गाउं और शहरों में लोगों को नाम और म महलों में जानती कि उसको लालो उसनेता को एक मुझे वो या मनलब जैसे लग रहा कि वो सरकारिया दिकारियों को नहीं या पुलिस अफिसर्स को जो कार्याले में बेद दिया जाता है फाइलों की वसुंद्रा के साथ बिल्कुल आप सेक्रेट्रेट में हो जाईए द्या देखिया और बड़ा अच्छा काम है ब्रश्टा चांड निरोदी उसमें बेज दिया कि ब्रश्टा आप मेनिफेस्टा नहीं आप उनको जब बाडमेर 2014 जस्वन सिंग बगावत किये थे बीजेपी के कद्धावर नेता कर्णर सोना नाम को लेके कौन आया था किसके कहने आया थे बाडमेर सीट चिता के बेजी थी उस समय सभी कह रहे थे कि वसंदरा राजे ने खेल कर दिया इत्यास ना नम्मर और जो बोला गया है वो हटता नहीं हो हमेशा याद रहता है और वसंदरा राजे इस बार एक निर्जली ने बीजेपी के हालत खराब कर दी वसंद पाइलेट के जवाब में क्यों नहीं उनी जगों पर आपने उन साथों सीटों पर जहां पर सचिन तन पाइलेट लेके आये थे टिकेट तो आप अपने करीबियों के वहीं पर आपने वसंदरा राजे कि यह होती है डारेक्ट पॉलिटेक्स वो तब कहते आप लड़िये फिर आप देंगे भी नेतकों और जिता भी दे तो ऐसा बहुत कम होता है और उसी का अधर मुझे लग रहा है कि जो आप उपर से नीचे तक देखेंगे राज़स्तान में यू कही Leonard हर 2-3 सीट के बाद एक सीट पर फसी है हर दो सीट के बाद एक सीट पे भसी है तो वसंदरा के सर करीब बी ने था जैसे प्रहलाद गुणल प्रहलाद गुझल प्रहलाद गुणल ने पार्टी छोड़ी भी राहुलोजा है फालाद गुणल ने कोटा में चाएंध हम आपने स Candis किया कि कोटा में प्रहलाद गुंजल ने खेल कर दिया प्रहलाद गुंजल ओम बिल्ला के भी बहुत अच्छे मित्रों में थे मगर वो लॉयल थे वसंद्रा के आज वहां कोटा की सीट फसी है आज बाडमेर में आप कह नहीं सकते जीच जाएंगे आज आप कह नहीं सकते की चुरू में आप राजेंद्राठाओर को इतना बड़ा बनाते चले गए थोड़ा वहाँ के लोकल बीजयपी की वसंद्रा अच्छेृ आज के लिए इसी बीजेपी से वसंद्रा राजे लड़ गई थे राजिनाद सिंह प्रसेंध प्रसिडेंट हुआ करते थे बोले अगर नेता प्रत्मक की आधिकारिक रैली के लावा भी अपने बर्दे से पहले एक रैली की थी तो ये वसुंद्रा राजे का style नहीं था क्योंकि उनका connect है वहां की जनता से वो कहती है कि हार जीत कुछ भी हो मेरा connect है और राजिस्थान के लिए मैं जीती हूं मरतियों और राजिस्थान का जब उन्हों जब चाहा है तब चुनाव पलट लिया और मैं कह रहा हूं बीजेपी को इसी लिए उनके बेटे को टिकट देना पड़ा जालावर और उन्होंने वादा किया आपकी पांच लाग से जीते है सीट वाइज भी आप देख लें बालमेर देख लें जुन जुनू देख लें यह सब बड़े प्रभावी इलाके रहे हैं वह खुद वहां से जाटनेता ओभी सी ने आती है उनका अपना एक प्रभाव है एक वोटर उनका भी है कई-कई पैचेज में राजस्थान के इस तो तो आपको लगेगा ना मतलब मुझे यह लगता है कि पिछले 20 साल की राजनीत में यह चुनाओ एकलोता राजस्थान के अंदर था विधान सभा का यह लोगस का वाका कि जिसमें वसुंद्रा राजे बिलकुल दिखाई नहीं परदे में ने कहीं पर फ्रेम में नहीं थी एक अपने बेटे का चुनाओ प्रचार किया शायद दो जगे और कहीं गई है शायद मेरी समय नहीं सर वो उन्हीं की कॉंस्टेंसी क जिले हैं वहीं पर उन्होंने 12 और जालावान तो अब देखे सर चर्चा थी कि जब प्रदानमंत्री की सभाय राजस्थान में हो रही थी तो यह था कि साइद एक सभा में जब हम लोगों ने बात करी थी देखे यह भी एक चर्चा का विसे था कि भाई यह कहा जा रहा था कि वह साइद अपनी फैमिली प्रॉब्लम बहु की तवरत खराब है उसकी वज़े से यह चर्चा विधान सभा में थी यही चर्चा लोग सभा में थी इस वज़े से नहीं निकल रही है लेकिन और बेटेक चुना पूरा लड़वा रहेंगी क्या आप लोग भी लॉजिक अपने दर्स को ने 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 वो लॉजिक भाजपा वाला लॉजिक मत दीजिए ना आप तो पत्रिकारता कर रहें लॉजिक दीजिए लेटेक चुना लड़वा रही थी तो ठीक है तब यह बहु की वह दोरा कर दो बेटेक नामांकान भी नहीं गई थी अरे भाइग उन्हो में बेशते हैं आप करने बिल्कुल सर अब देखिया जब बात वस्मजाराजे की हुई है और बीजेपी की हुई है तो अब जरा सीयम भजनलाल क्योंकि उनकी साख सबस्यादा आपको तो आपको तो इंट्रस्टिंग खबर दे दी जो एक वीडियो वाइरल हो रहा है वीडियो किया कि अगर साख दाव पर है आप यह देखिया आपकी खबर का असर लेके प्रदेश कॉंग्रेस अद्धेक्ष उसको बात मानना है और कह रहा है कि यह हो जाएगा अगर कह रहे हैं हम लोग कि वसंद्रा इंपॉर्टेंट थी तो यह भाजपा को सोचला पड़ेगा अगर सियम बदल जाएगा तो सियम कौन होगा ने यह देखें राजनीत में इतनी जल्दी फैसलें नहीं होते हैं अभी हाँ आप कहेंगे आप खुदी कहते हैं पहले टे कि बजलना चर्मा ने अधिकारियों टाइट करना शुरू कर दिया है फाइव डेज भी खतम करके सिक्स डेज भी का गया है उदर आमी साजी एंपी में टाइट कर रहे हैं नेताओं को ने तो वो है लेकिन यह मतलब एक हलके फुलके अंदाज से अलग हटके अगर सियासी म में गोविन सिंग डुटासरा को क्यों नहीं एक बल मिल रहा था क्योंकि ना इतनी इन फाइटिंग बीजेपी के अंदर थी और इतना बढ़िया चुनाव तीसरा चुनाव है यह जो लोग सभा की अगर हम बात करें तो कुछ कई सीटों पर लड़ती दिख रही है लड़त आर एलपी और आपके बीएपी से हैं एक जो है वो निर्दली रवीन सिंग भाटी है तो साथ सीटे अगर खाली होती है अगर तो बीजेपी बता दें शिव वाले में तो अमिन खान जा रहे है उन निर्दली के खाते में वो जाईगी फिर निर्दली से लड़ेंगे कि कॉ साथ सीटों का नुकसान होगा तो उधर उनके पास साथ सीटे विधानसभा में पाने के लिए रहेंगी रहेंगी यह बड़ा है अगर आप साथ हार के गए है तो आपको उन सातों पर उन साथ ओं पे फिर वो Bajanlaal Salmaja को परी प्रेशर आ जाएगा फिर वो Bajanlaal Salma इन पर पिर साथ को जीतके जूँज भुलाए लगों लोग सभा अलग करूए लेकिन यह बहुत दूर की कोड़ी है यह तो हम लोग सभा के साथ साथ इस बात की चर्चक नहीं कर पाए कि एक विधान सभा सीट पर भी चुनाओ हो रहा है उप चुनाओ हाँ बिल्कुल बागी दौरा बागी दौरा वह भी कॉंग्रेस ने अपना उमिद्वार ने कड़ा क किया है बीएपी और वर्सेज बीजेपी में ही लडाई है तो यही सारे जो है ना यह भाजनलाल का लिट में स्टस्ट है फिर वो धीरे दीरे फाइले पाइल अप होती जाएंगी और फिर एक दिन पूछ ले जाएगा कि भाई आप नहीं कर पा रहे हैं चलिए सर मैं एक ब लेकिन सबसे ज़्यादा क्यों सबसे राजस्थान चर्चा में क्योंकि सुरेण सिंग चुना ओहार गए थे क्योंकि सबसे ज़्यादा मुकाबला यहीं दिख रहा है कॉंग्रेस लड़ती हुए मदध परदेश में कहीं कोई नहीं देक्रा मदध परदेश में देखिया अपने श्रिवजा सिंह चौहन सिंह का यूज किया शिवज2 का यूश किया शेवरा सिंह चुना लड़वाया दैख हार्दा में हर्दा में करने जाते हैं पीम और एक कि मैंकि ब्र को प्रोगो होता बंम कर रहे होते 25 की 25 जीत रहे होते शायद अंबेश को इतनी मेनत नहीं करनी पड़ती सारे चुनाओं का निकाल के तब यह बताते सर इन 25 पर डिसाइड करते कौन सबसे अदा मार्जिन से जीत रहा है बाकी देखिए अब क्योंकि बड़ा लंबा इंतजार है नेताओं कि जैसे जैसे खबरे आ रही हैं कि भाई कौन आगे कौन पीछे लोग चोग चौराहों पर चर्चा कर रहे हैं तो आब उसमें वस्वाराजे का नाम आ रहा है आने वाले दिनों में आपको बहुत सी अदावतें के बारे में जो गड़ी हुई थी वो जो है चर्चा में आत झाले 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 भी लो जो है।